हेलो स्टूडेंट्स, तो क्या आपके साथ में कभी ऐसा हुआ है कि आपको ऐसा लगा हो कि आज मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन मुझे टेंशन भी है कि कहीं मेरे साथ में कोई गड़बड़ ना हो जाए, क्योंकि एक बार पहले भी मैं ऐसे ही इतनी खुश हुई थी तो उसके अगले दिन मेरे साथ में कोई प्रॉब्लम हो गई थी। तो आज भी मैं इतनी ही खुश हूँ तो हो सकता है कि कल फिर मेरे साथ में वो प्रॉब्लम हो जाए। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम एक फैलेसी को कमिट करते हैं जिसका नाम है post hoc fallacy. Post hoc fallacy क्या कहती है कि कोई पहला इवेंट है उसके बदले में दूसरा इवेंट होगा और वो जो दूसरा इवेंट होगा वो उस पहले इवेंट के कारणवश होगा, यानी कि दूसरे इवेंट का कारण बनेगा आपका पहले वाला इवेंट। जैसे कि यहाँ पे था, यहाँ पे मैंने क्या सोचा कि मैं पहले एक बार खुश हुई थी और उसके दूसरे दिन ही मेरे साथ में कोई प्रॉब्लम हो गई थी। तो वो प्रॉब्लम क्यों हुई थी? क्योंकि मैं इतनी खुश थी। अब ज़रूरी तो नहीं है कि मैं खुश थी वो प्रॉब्लम इसीलिए हुई थी, हो सकता है उसका कोई दूसरा रीज़न हो, लेकिन मैंने सोचा कि मैं खुश थी इसीलिए वो मेरे साथ में प्रॉब्लम हुई, तो मैं आज भी इतनी ही खुश हूँ तो इसलिए अगले दिन फिर मेरे साथ में वो प्रॉब्लम होगी। तो ये होती है पोस्ट हॉक फैलेसी। जैसे कि इस बार एग्जाम में एक क्वेश्चन भी पूछा था, एक स्टेटमेंट दी थी और नीचे चार ऑप्शंस दिए थे और हमको बताना था कि वो स्टेटमेंट कौन सी फैलेसी की है। तो स्टेटमेंट ये थी कि आज मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी लॉटरी लग गई है, लेकिन मुझे टेंशन भी है कि कहीं मेरे साथ में कोई चोरी ना हो जाए, क्योंकि पिछली बार जब मेरी लॉटरी लगी थी तो उसके अगले ही दिन मेरे साथ में कोई चोरी हो गई थी। तो आज भी मेरी लॉटरी लगी है तो हो सकता है कि इसके अगले दिन ही मेरे साथ में फिर से चोरी हो जाए। तो ये कौन सी फैलेसी की स्टेटमेंट है? ये आपकी पोस्ट हॉक फैलेसी की स्टेटमेंट है। तो ये थी हमारी आज की फैलेसी। I hope आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी। इसके जो शॉर्ट नोट्स है वो मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगी, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.